क्या है Aladdin और राजकुमारी बदर की कहानी? क्या है जादुई चिराग की कहानी? कौन है एविल मैजिशियन हिकमत? नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रियंका, आप सबका स्वागत है BOLLYGRAD Studioz में। साइंस फिक्शन पर बनी स्टोरीज को देखना आज के टाइम में सब पसंद करते हैं। आखिर उन पिक्चर्स में कुछ ऐसे मैजिक्स और पावर्स दिखाई जाती हैं जो कभी पॉसिबल ही नहीं है। मूवीज की बात ना करें तो भी शकलाला बुम बुम और शरारत जैसे टीवी शोज भी बहुत पसंद किए जाते थे, मगर ये सब तो काल्पनिक कहानियां हैं। मैजिक की स्टोरी पर एक कहानी और है, कई लोग इसे सच भी कहते हैं, एक चिराग की कहानी। आप गैस कर सकते हैं, हम ही आपको बताते हैं। Aladdin तो नाम सुना ही होगा आपने। जी हाँ, इस Aladdin और चिराग की कहानी को सबसे पहले बॉलीवुड में 1952 में दिखाया गया था। बसंत पिक्चर्स के बैनर के अंडर बनी इस फैंटेसी फिल्म को होमी वादिया ने डायरेक्ट किया था। होमी वाडिया ने इस फिल्म को प्रोड्यूस भी किया था। 1952 में आई इस फिल्म का टाइटल Aladdin और जादुई चिराग था, जिसमें मीना कुमारी, महिपाल, SN Tripathi, BM Vyas, Pandit Amarnath और राजा सेंडो इम्पोर्टेंट रोल में नजर आए थे। अरब कंट्री की फोक टेल्स पर बेस्ड बुक अरेबियन नाइट्स के आधार पर इस फिल्म की कहानी बनाई गई थी, जिसमें Aladdin के एडवेंचर्स को बताया गया। बात करते हैं फिल्म की स्टोरी तो फिल्म की स्टार्टिंग एक केव के सीन से होती है, जहां मैजिशियन हिकमत को एक जीनी बताते हैं। अगर उसे इस वर्ल्ड में रूल करना है तो उसे एक ऐसे इंसान को ढूंढना होगा जो होनेस्ट हो और साथ में उसमें 21 मोल्स भी होने चाहिए। वही इंसान इस केव के अंदर जाकर उस लैंप को ला सकता है और मैजिशियन की विश को कंप्लीट कर सकता है। मैजिशियन उस इंसान को ढूंढ लेता है और वो लड़का Aladdin है। Aladdin प्रिंसेस बदर से प्यार करता है, जिसके पिता को एविल मिनिस्टर मसूद बेग ने अपने पैलेस में प्रिजनर बनाकर रखा हुआ है। जब मसूद की बेटी Aladdin को माइनर मिस्टेक के लिए मारता है, तभी मैजिशियन उसे पहचान जाता है और अपने साथ केव ले जाता है लैंप लाने के लिए। लैंप लेने के बाद जब Aladdin को मैजिशियन की रियलिटी पता चलती है, तब वो लैंप को मैजिशियन को देने से मना कर देता है। इस बात पर मैजिशियन केव को बंद कर देता है और Aladdin लैंप के साथ केव में ही फंस जाता है। मूवी में इंटरेस्टिंग पार्ट तब स्टार्ट होता है जब Aladdin के लैंप रप हो जाता है, जीनी आता है और वो Aladdin की सारी प्रॉब्लम सोल्व कर देता है। केव से बाहर आने पर जीनी Aladdin को हेल्प बदर से शादी करने के लिए करता है और बदर के पिता को फ्री करवाने के लिए भी। जीनी बदर के पिता को सुल्तान बनाता है, साथ ही पैलेस भी बना के देता है। लेकिन इस अच्छी कहानी के बीच में एक और ट्विस्ट आता है जब मैजिशियन लैंप को ले लेता है। इसके बाद Aladdin की लाइफ में एडवेंचर स्टार्ट होते हैं जब तक वो इस लैंप को वापस नहीं पा लेता। लैंप लेने के बाद Aladdin जीनी के साथ मिलकर उस मैजिशियन को गायब कर देता है। इस तरह Aladdin और बदर की स्टोरी एक हैप्पी एंडिंग में खत्म हो जाती है। ये फिल्म 1952 में बनी थी, जिस टाइम पिक्चर एडिटिंग और स्पेशल इफेक्ट्स के लिए इंडस्ट्री में सफिशिएंट इक्विपमेंट नहीं होते थे और ना ही इतनी नॉलेज लोगों को थी, मगर इस फिल्म को बेस्ट बनाने के लिए कोशिश पूरी की गई। आर्ट डायरेक्शन और स्पेशल इफेक्ट्स का काम बाबू भाई मिस्त्री ने इस फिल्म के लिए संभाला। इस फिल्म की सक्सेस के बाद कई मैथोलॉजिकल मूवीज और फैंटेसी जेनरीज की फिल्में में बाबू भाई ने ही स्पेशल इफेक्ट्स का काम किया। 1942 में होमी वाडिया ने माइथोलॉजिकल मूवीज को बनाने के लिए Basant picture production house open किया और वाडिया मूवी स्टोन को क्लोज कर दिया गया। माइथोलॉजिकल बेस्ड स्टोरीज पर मूवीज बनाने के अलावा होमी वाडिया ने इस प्रोडक्शन हाउस में एडवेंचर और फैंटेसी स्टोरी पर भी बेस्ड मूवीज बनाना स्टार्ट किया, जो कि बॉक्स ऑफिस में सक्सेस भी होती थी। हालांकि बसंत पिक्चर्स को होमी वाडियाज कंपनी के नाम से भी जाना जाता है। JBH Wadia इस कंपनी में स्टोरी, स्क्रीन प्ले, डायलॉग के सेक्शन में काम करते रहे। इस फिल्म में SN Tripathi और चित्रगुप्त ने म्यूजिक डायरेक्टर के तौर पर काम किया है और वहीं मोहम्मद रफी, लता मंगेशकर, शमशाद बेगम, आशा भोसले और चित्रगुप्त ने इस फिल्म में गाने गाए हैं। अगर आपको भी Aladdin और जादुई चिराग की कहानी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज जरूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड की पुरानी फिल्मों से लेकर अपकमिंग फिल्मों तक की इंटरेस्टिंग बातों को जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल BOLLYGRAD Studioz को।